था। जो देश से जितना ज्यादा दूर होता है उसमें देश के प्रति उतने अधिक लगाव होता है। इस बात को आप यूं भी लेके देखिए कि जब आप गांव के अंदर रहते हैं तो आप खूब सारे लोगों से लड़ाई करके भी रखते हैं। जब आप गांव से शहर में आते हैं वहां आपके गांव वाला कोई मिलता है तो आपको बहुत अच्छा लगता है। आप jaipur में अपने जिले की भाषा भी सुन लेते हैं तो आप तो होते हैं कि बंदा कौन है, अपने जैसी बोलने वाला कौन है। आप यहां से बाहर चले जाएंगे, आप यहां से बाहर जाएंगे तो वहां आपको कोई इंडियन मिल जाएगा, उसमें भी आपको मजा आएंगे, उसमें लगेगा बड़ा शानदार है। मुझे याद आता है हम रसिया गए थे, एक होटल में खाना खाने के लिए गए, होटल का नाम था ताजमहल। तो हमें लगा ताजमहल नाम है तो होटल इंडिया का होगा। वहां गए तो पता चला कि होटल पाकिस्तानी है। तो भाई अब खाना खाना बैठ गए तो चलो कोई नहीं यार, पाकिस्तानी वाले में खा लेते हैं, अब और कहीं मिल भी नहीं रहा था इंडियन खाना, ये कम से कम इंडियन खाना तो खिला देंगे। तो हमने उसको पूछा। अब वहां जो स्टाफ पूरा लगा हुआ वो स्टाफ पूरा उज्बेक, सारे के सारे उज्बेक काम करे वहां पर। हमें यह था कि यार कम से कम इंडियन ढाबे के अंदर जाएंगे किसी में तो बोली तो अपनी होगी, अंग्रेजी बोल बोल के कंठ छुल गए मग, कोई अपने वाली बोलने वाला चाहिए। पाकिस्तान वाला पता चला तो पाकिस्तान वालों को हिंदी तो आती है, कम से कम ये बोल लेंगे। वहां एक भी स्टाफ में पाकिस्तानी नहीं, सारा का सारा स्टाफ उज्बेक। हम उससे लड़ लिए मैनेजर से, हमने कहा नहीं एक आधा तो पाकिस्तानी पक्का होगा, मिलवा हमें आज, हम उससे बात करेंगे, देख हमसे अंग्रेजी नहीं बोली जा रही ज्यादा। तो उसने कहा एक बांग्लादेशी है, मगर उसको ही लिया कोई नहीं, भाई बेटा नहीं तो पोता सही, कोई तो <clears throat> कोई तो मिले। वो बांग्लादेशी आया, वो कोई लड़का वहां पे एमबीबीएस वगैरह कर रहा था रसिया में, तो पार्ट टाइम जॉब करता था वहां पर होटल के अंदर। अब वो कहे कि मेरे को हिंदी समझ में तो आती है पर बोलनी नहीं आती। मगर तू बांग्ला बोल, हम हिंदी बोलेंगे, समझ तो जाएंगे भाषा कम से कम, तेरे को कम से कम कह तो सकते हैं कि मिर्च ज्यादा ला। इन उज्बेक को कैसे समझाएं कि तड़का बहुत यूं फ्राईदार होना चाहिए, स्पाइसी होना चाहिए, इसकी अंग्रेजी भी तो नहीं आ पा रही है हमें। तो वो बांग्लादेशी, फिर हम वापस पेमेंट करने आए तो हम उन उज्बेक से वापस भिड़े, हमने एक आधा पाकिस्तानी तो होगा उससे तो बात करवाओ। तो उन्होंने कई देर दिमाग लगा, उनको लगा पेमेंट भी नहीं दे रहे, तो उन्होंने कहा एक रसोईया है वो पाकिस्तानी है, मैं बुलाओ। उस रसोईया को बुलाया, आप मानोगे नहीं, वो आते ही हमारे यूं चिमट चिमट के जफियां पाई थी उसने। दानिश दानिश नाम करके एक बंदा था, वो कहा भाईजान खुश करता आज, कितने दिन हो गए कम से कम अपने वाली भाषा तो बोलने को मिली, वरना ये अंग्रेजी नया तो मैं इनकी समझता हूं ना बोल पाता हूं। ये कहते हैं कुछ आगे मुझे पता चलता रोटियां बनानी होगी तो क्या करना है, तो मैं बना देता हूं, बाकी पल्ले नहीं पड़ रही कुछ भी। वैसे वैसे जो यूएस में अपने इंडियन रहा करते थे उनमें बहुत ज्यादा भावना थी।